How to fix power button not working problem in any Samsung M series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कि पावर बटन प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपका जो पावर बटन है यहाँ पे काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों यहाँ पे आपको दो तरह से आप दो तरफ से प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है। एक जो कि दोस्तों हार्डवेयर का इशू हो सकते हैं और दूसरा जो है दोस्तों आपको सॉफ्टवेयर का इशू हो सकते हैं, ठीक है। तो दोनों में से आपको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है जिसके वजह से आपका पावर बटन काम करना बंद हो गया है। तो आपको दोस्तों क्या-क्या ऑप्शन मिलेगा, क्या-क्या आपको जो है सॉल्यूशन मिलेगा, इस वीडियो पे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। जानने के लिए आपको सिंपली दोस्तों वीडियो अंत तक देखना है। वीडियो देखने के बाद अगर कुछ भी प्रॉब्लम रहा तो आप फिक्स कर पाओगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपका पावर बटन जो है काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, और वो भी सॉफ्टवेयर लीक की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रहा है, तो दोस्तों आपको करना क्या चाहिए। तो उसके लिए दोस्तों मैं आपको सबसे पहले तो ये सजेस्ट करूँगा कि आप देखिए आपके मोबाइल पे कौन-कौन सा एप्लीकेशन इंस्टॉल है, ठीक है, और कौन सा एप्लीकेशन जो है यहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद आपको प्रॉब्लम हुआ है वो भी आपको चेक करना पड़ेगा। और दोस्तों आपके मोबाइल पे अगर कोई बैड एप्लीकेशन है, ठीक है, जो कि आपने कोई मान लीजिए अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल किया है, तो उस तरीके का एप्लीकेशन को डिलीट कर दें, ठीक है। तो उस तरीके का जो एप्लीकेशन है उनको डिलीट कर दे। एंड then दोस्तों आपका यहाँ पे दोस्तों पूरा चांसेस बन जाते हैं प्रॉब्लम सॉल्व होने के लिए, ठीक है। तो आप दोस्तों सबसे पहले तो ये चेक करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है ठीक है, अगर नहीं होते प्रॉब्लम सॉल्व तो सेटिंग पर जाए। उसके बाद दोस्तों आपको सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है, ठीक है, सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देना है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों अगर सॉफ्टवेयर के वजह से कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू हो रहा है तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर के रिलेटेड दोस्तों अगर इशू है तो आप इतने में सॉल्व कर पाओगे। अगर इसके बाद भी सॉल्व नहीं होते हैं तो आपको दोस्तों क्या करना है, आप किसी भी टेक्नीशियन की मदद ले सकते हैं, क्योंकि क्या होता है कभी-कभार शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं आपके बटन पे, तो उसके वजह से प्रॉब्लम आते हैं और इस तरीके का इशू क्रिएट हो जाते हैं, ठीक है। तो किसी भी टेक्नीशियन की मदद से आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको सॉल्व करने का बहुत सारे सॉल्यूशंस तो नहीं है, बस कुछ सॉल्यूशंस है, मेन सॉल्यूशंस, आप उसको फॉलो अप कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.